देश की अर्थव्यवस्था की ग्रोथ तेज रफ्तार से पटरी पर दौड़ रही है। Worldbank से लेकर रिजर्व बैंक ऑफ India तक ने दावा किया है कि आने वाले वक्त में देश की अर्थव्यवस्था 7% की रफ्तार से दौड़ेगी। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ आस्था कौशिक। देश की अर्थव्यवस्था और innovation की दिशा को लेकर बड़ी खुशखबरी सामने आई है। Global innovation index 2024 में भारत ने बड़ी छलांग लगाई है और अब भारत उनतालीसवें स्थान पर पहुंच गया है। 133 देशों के global innovation index रैंकिंग में भारत का नंबर अब उनतालीसवां हो गया है। पिछले साल भारत global innovation index में 40वें नंबर पर था। युवाओं की कौशल शक्ति में तेजी से इजाफा हो रहा है और नए प्रमोटर्स और कारोबारियों की वजह से भारत में innovation के माहौल को और मजबूती मिली है। और इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा है, ये उल्लेखनीय उपलब्धि हमारी सरकार वाइब्रेंट innovation इकोसिस्टम सुनिश्चित करने के लिए प्रतिबद्ध है जो युवाओं के जीवन को बदल सकता है। वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने कहा कि global innovation index की रैंकिंग में लगातार सुधार हमारी ज्ञान संपदा, जीवन स्टार्टअप्स, इकोसिस्टम, सार्वजनिक और निजी अनुसंधान संगठनों के बेहतरीन काम की वजह से हुआ है। जीआईआई एक ऐसा भरोसेमंद साधन है जिससे दुनिया भर की सरकारें ये देख सकती हैं कि उनके देशों में नए आविष्कार और तकनीक कैसे सामाजिक और आर्थिक बदलाव ला रहे हैं और इसका उपयोग नीति निर्माता और व्यापारिक हस्तियां करते हैं। WIPO के मुताबिक स्विट्जरलैंड, स्वीडन, अमेरिका, सिंगापुर और ब्रिटेन दुनिया की सबसे अधिक innovation वाली अर्थव्यवस्थाएं हैं, तो वहीं चीन, तुर्की, भारत, वियतनाम और फिलीपींस इस क्षेत्र में पिछले 10 सालों में तेजी से प्रगति करने वाले देश हैं। चीन 11वें स्थान पर है और शीर्ष 30 में स्थान पाने वाली एकमात्र मध्यम आय वाली अर्थव्यवस्था है। और इसके बाद दक्षिण एशिया और मध्य एशिया में भारत उनतालीसवें स्थान पर है, जबकि ईरान चौसठवां, कजाकिस्तान का अठहत्तरवां स्थान है। भारत निम्न मध्यम आय वर्ग में सबसे आगे है और बीते 14 सालों से innovation के क्षेत्र में लगातार बेहतर प्रदर्शन कर रहा है। भारत की ताकत कुछ खास क्षेत्रों जैसे कि IT सेवाओं का विदेश में निर्यात, नए कारोबार के लिए निवेश आदि में है। IT सेवाओं के निर्यात के मामले में भारत दुनिया में पहले नंबर पर है। बंगलुरु में सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स और भारत विज्ञान संस्थान यानी आईआईएससी बंगलुरु को दुनिया के शीर्ष 100 विज्ञान और तकनीकी केंद्रों की सूची में शामिल किया गया है। और ठीक इसी तरह दिल्ली, चेन्नई और मुंबई में भी इस सूची में जगह बनाई हुई है। जीआईआई रिपोर्ट के मुताबिक भारत केंद्रीय और दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र की सर्वश्रेष्ठ अर्थव्यवस्थाओं के चार्ट में टॉप पर है। इसके अलावा भारत निम्न मध्यम आय वर्ग के देशों के समूह में एक ऐसा देश है जिसने अपने विकास के हिसाब से इनोवेशंस में अनुमान से बेहतर प्रदर्शन किया है। भारत निम्न मध्यम आय समूह वर्ग के देशों में सर्वश्रेष्ठ इनोवेटिव इकोनॉमी है।
Global innovation index में भारत मध्य और दक्षिण एशिया की 10 इकोनॉमीज में से पहले स्थान पर है। ये बहुत बड़ी उपलब्धि है देश के लिए। और रिपोर्ट के मुताबिक भारत केंद्रीय और दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र की सर्वश्रेष्ठ अर्थव्यवस्थाओं के चार्ट में टॉप पर है। इसके अलावा भारत निम्न मध्यम आय वर्ग के देशों के समूह में एक ऐसा देश है जिसने अपने विकास के हिसाब से इनोवेशंस में अनुमान से बेहतर प्रदर्शन किया है। भारत निम्न मध्यम आय समूह वर्ग के देशों में सर्वश्रेष्ठ इनोवेटिव इकोनॉमी है। जीआईआई 2024 रिपोर्ट के मुताबिक भारत की मजबूती आईसीटी सर्विस एक्सपोर्ट में वन, हासिल वेंचर कैपिटल में सिक्स और इंटेंजिबल एसेट इंटेंसिटी में सेवन जैसे इंडेक्स के आधार पर ही भारत की यूनिकॉर्न कंपनियों ने देश को ग्लोबल लेवल पर आठवां स्थान दिलाया है।